टाइम्स ऑफ हायर एजुकेशन की एक रैंकिंग आई है और इस रैंकिंग में बड़ी मज़ेदार बात है। मज़ेदार बात यह है कि भारत ने चाइना को पछाड़ दिया है, लेकिन आईआईटी ने इस रैंकिंग का विरोध किया है। जानेंगे आखिर क्या है मामला। तो वहीं दूसरी तरफ म्यांमार और पाकिस्तान में एक बार फिर से ठन गई है। म्यांमार जांच करने बैठ गया है दो लोगों का, जो दो लोग पाकिस्तानी वहां पहुंचे हैं अवैध तरीके से। म्यांमार क्या ये जांच कर रहा है कि कुछ बड़ा होने वाला था म्यांमार के अंदर? जानेंगे आखिर क्या है मामला। जियोपॉलिटिक्स में धमाल मचा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। टाइम्स ऑफ हायर एजुकेशन की एक रैंकिंग लिस्ट आई है और इस रैंकिंग लिस्ट के आने के बाद दो तरह की बातें हो रही है। एक तो विवाद ने भी जन्म ले लिया है और दूसरा ये कहा जा रहा है कि चलो कुछ तो अच्छा हुआ है। पहली बात ये आपको बता दें, स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख रहे हैं कि भारत ने चाइना को इस बार पछाड़ दिया है। अब जरा लिस्ट देखिए, इस लिस्ट में आपको दिख रहे हैं रैंकिंग 2024 की और 2023 से इसकी तुलना भी है। 201 से 250 की रैंकिंग में आता है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस, उसके बाद है अन्ना यूनिवर्सिटी 501 से 600, जामिया मिलिया इस्लामिया 501 से 600, महात्मा गांधी यूनिवर्सिटी 501 से 600। उसके बाद आपको लंबी लिस्ट दिखेगी। अब जरा नीचे आ जाइए, आपको दिखेगा Indian Institute of Technology Guwahati 601 से 800। पिछले साल तो रैंकिंग इसकी और गजब की थी, 1001 से 1200 के बीच में थी। Indian Institute of Technology, Indian School of Mines Dhanbad 601 से 800, पिछले साल इसकी भी रैंकिंग 1001 से 1200। Indian Institute of Technology Patna 601 से 800, पिछले साल 801 से 100 थी। थोड़े थोड़े पायदान ऊपर तो बढ़ रहे हैं, लेकिन आईआईटी ने कहा कि ये सारा कुछ हमें ऐसा लगता है जैसे कि प्रायोजित है, ये बिल्कुल भी रैंकिंग हमारे लिए बकवास है। बात तो सही है भाई, अगर आईआईटी की बात करें तो आईआईटी ने टॉप के लोगों को दिया है और इन टॉप के लोगों को देने के बाद अगर इनकी रैंकिंग इसमें आती है, सोचने वाली बात तो ज़रूर है। फिर हम खुश काहे को हो रहे हैं? लेकिन पहले इससे पहले जान लें कि टॉप के टेन में कौन-कौन आते हैं। टॉप का टेन ये देखिए, यहाँ क्या है, यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड किसका है, यूके का है, एक नंबर पे। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी अमेरिका की दो नंबर पे, MIT तीन नंबर पे, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज पाँच नंबर पे। मतलब टॉप के जो टॉप टेन हैं वो किस में आ रहे हैं? यूके और यूएस। टॉप टेन की यूनिवर्सिटीज में इनका कब्जा है। अब भगवान जाने ये ऐसा क्या पढ़ाते हैं जिसकी वजह से इनका कब्जा है, लेकिन जो भी है सच्चाई इस वक्त यही है कि टाइम्स ऑफ हायर एजुकेशन में यही लिस्टिंग इस वक्त आ रही है। भारत के लिए खुशी की क्या बात है, भारत के लिए ये जो पूरा निकाला गया है सर्वे, इसमें एक चीज़ अच्छी निकली है और वो क्या अच्छी है, वो चीज़ अच्छी ये है कि जो टोटल नंबर है चाइना और भारत के यूनिवर्सिटीज़ के, उस टोटल नंबर में भारत ने बाजी मारी है। इस वक्त दुनिया भर में अगर बहुत ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ की बात करें तो सबसे ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ हैं अमेरिका के पास और इनकी संख्या बहुत ज़्यादा बताई जा रही है एक सौ इक्यानवे। तो वहीं भारत की है इक्यानवे यूनिवर्सिटी और चाइना की है छियासी, यानी हमारे यहाँ संस्थाएं बढ़ रही है और ये भारत के लिए बहुत अच्छी बात है। संस्थाएं अगर बढ़ रही है भारत के अंदर तो इसका मतलब है शिक्षा बढ़ रहा है और ये सबसे अच्छी बात है किसी भी देश के लिए। बाकी ये रैंकिंग सैंकिंग कौन टॉप पे है कौन पीछे पे है, ये तो माया जाल है, क्योंकि इन सब के पीछे बहुत सारी चीज़ें होती हैं। जब आप देखोगे कोई भी यूनिवर्सिटी टॉप पे रहता है तो जो अमीर लोग होते हैं वो क्या सोचते हैं, अपने बच्चों को हम टॉप की यूनिवर्सिटी में पढ़ाएंगे, भारी भरकम पैसे लगाकर उन यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ने के लिए भेजते हैं। तो ये जो रैंकिंग निकलती है ना, ये रैंकिंग भी साफ सुथरी नहीं होती है, कहीं ना कहीं बहुत सारी चीज़ें किंतु परंतु इसमें जुड़ा हुआ रहता है। जहाँ एक तरफ हम इसकी बात कर रहे हैं तो वहीं दूसरी तरफ एक और बड़ी चीज हुई है। भारत का पड़ोसी है म्यांमार और भारत का पड़ोसी है पाकिस्तान। जहां न जाए रवि वहां पहुंच जाए पाकिस्तान के आतंकी। कुछ ऐसा ही है, कहीं पर कुछ घटना होती है तो आजकल तो दुनिया में कई ऐसी जगह देखा गया है घटनाएं हुई हैं और कनेक्शन और तार जाकर जुड़ गए हैं पड़ोसी के घर से, ऐसा ही होता रहा है। म्यांमार ना इस वक्त नाराज है पाकिस्तान से कई कारणों से और इस बार गुस्से की कोई सीमा नहीं रही है। कुछ महीनों से पाकिस्तान ने परेशान करके रख दिया है म्यांमार। म्यांमार ने चाइना के भरोसे में आकर चाइना और पाकिस्तान के बनाए गए जे एफ सेवेंटीन को खरीद तो लिया, लेकिन ये जे एफ सेवेंटीन उसके लिए मुसीबत बन गया। इन्होंने जब देखा कि उनके जे एफ सेवेंटीन ग्राउंडेड हो रहे हैं, हर में कुछ न कुछ प्रॉब्लम आ रही है, इन्होंने पाकिस्तान से कांटेक्ट किया, इन्होंने चाइना से कांटेक्ट किया, चाइना ने पाकिस्तान के ऊपर दबाव बनाया और पाकिस्तान ने फिर इंजीनियर भेज दिए। वो इंजीनियर भी म्यांमार में जाकर खा पी कर चले आए वापस। अब जब ये वापस आ गए तो एक चीज़ समझ में आ गई कि म्यांमार को कि इन्होंने धोखा दे दिया, हमें लूट लिया। अब इसको लेकर स्क्रीन पर आप एक आर्टिकल देख सकते हैं। पिछले कई महीनों से पाकिस्तान चाइना के साथ म्यांमार की बहस चल रही है, लेकिन इन सब के बीच में अब जो कांड हुआ है उस कांड से म्यांमार थोड़ा हिलसा गया है। क्यों? क्योंकि देखिए म्यांमार के अंदर इस वक्त हालात बहुत खराब हैं। जनता का एक बड़ा वर्ग है जो अलग-अलग गुट बनाकर सरकार से लड़ रही है, जो सैन्य शासन है उससे लड़ रही है। गृह युद्ध के हालात हैं और इस गृह युद्ध के हालात को सेना प्रमुख कंट्रोल करने के लिए अपनी वायु सेना का इस्तेमाल करना चाहता है। वायुसेना के मामले में पाकिस्तान से धोखा खाया सो खाया। अब समस्या ये हो रही है कि म्यांमार के सरकार के खिलाफ में एक गुट और है और वो गुट है रोहिंग्याओं का। म्यांमार से बड़ी संख्या में रोहिंग्या भागकर इधर उधर बसे थे, जिनमें से बड़ी संख्या बांग्लादेश में भी है तो भारत में भी है। अब हुआ यह है कि ये इनके आने के बाद अभी भी वहाँ पर कई सारे रोहिंग्या बचे हुए हैं। कहा जा रहा है कि दो पाकिस्तानी लोगों को, स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख सकते हैं, अरेस्ट किया गया है, पकड़ा गया है। ये अवैध रूप से म्यांमार में पहुंचे, लेकिन ये रोहिंग्याओं के साथ मिलकर फैलाना चाहते थे आतंक। अब ये जैसे ही म्यांमार को खबर मिली है, जो ये स्क्रीन में मीडिया जो कह रही है उसके अनुसार पाकिस्तानी दूतावास इन दोनों छुड़ाने के लिए जी तोड़ से कोशिश कर रहा है और म्यांमार कह रहा है कि पहले हम पूरी जांच करेंगे कि इसका लिंक कहां से है, आखिर ये कहां से आया, किसके लिए आया, क्या उनके साथ मिलकर हमारे खिलाफ कुछ काम करना चाह रहा था, क्या हमारे लिए ये बहुत बड़ी समस्या पैदा करना चाह रहा था। म्यांमार अब इस जांच में जुट गया है। इस जांच में जुटने के बाद पूरा का पूरा पाकिस्तान पर कहीं ना कहीं म्यांमार ने रडार में डालना इन्हें शुरू कर दिया है। और आपको बता दें, भारत के लिए ये बहुत अच्छी खबर है। इसलिए अच्छी खबर है कि म्यांमार जितना चौकस चौकन्ना होगा उतना ही भारत के लिए फायदा होगा, वरना भारत और म्यांमार के लिए समस्याएं और ज्यादा बढ़ेंगी। म्यांमार को अक्सर देखा जा रहा था चीन और पाकिस्तान के पाले में जाते हुए, लेकिन जे एफ सेवनटीन के बाद इस घटना ने म्यांमार को थोड़ा बदलना शुरू कर दिया है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।